Morning students, welcome to Scholars Public School Jaora. So आज हम क्लास 7th के लिए एक नया चैप्टर शुरू करने जा रहे हैं, जिस चैप्टर का नाम है वाटर इज़ प्रीशियस। सो ये चैप्टर हमारे लिए ज़रूरी क्यों है, ये हम पहले इसकी एक ओवरव्यू देखेंगे कि हमें इस चैप्टर में पढ़ना क्या है और हमारे लिए डेली लाइफ में ये ज़रूरी क्यों है। तो शुरू करते हैं इस चैप्टर को। तो पहली बात, वाटर यानी कि water the basic need of every human. Without water there is nothing on survive on earth. ये हम लोग सब जानते हैं कि वाटर हमारे लिए कितना इम्पोर्टेंट है, ठीक है। तो वाटर हमें रेन के थ्रू मिलता है, ठीक है। सो रेन के थ्रू वाटर मिलता है वो हमें पता है सर, बट क्या होता है कि कुछ ऐसे एरियाज़ हैं जहाँ पर रेन नहीं होती, जैसे डेजर्ट एरियाज़ है, ठीक है। या फिर अगर हम बात करें कि कुछ मौसम के चेंज होने की वजह से, या हम बात करें कुछ पॉल्यूशन की वजह से, या पूरे एटमॉस्फेयर में चेंज होने की वजह से कहीं कहीं पे पानी हम देखते हैं कि पानी जो बारिश है वो कम होती है। ये कंडीशन भी हमारे आगे है। तो इन सारी चीज़ों से होता क्या है, अल्टीमेटली इन सभी चीज़ों से कमी होती है पानी की। और पानी की कमी हमारे लिए क्यों इतनी ख़तरनाक है, क्योंकि दिन बर दिन हमारे आसपास पॉपुलेशन बढ़ती जा रही है और जैसे जैसे पॉपुलेशन बढ़ रही है वैसे वैसे हम पानी की डिमांड को भी बढ़ता हुआ देख रहे हैं। पर पानी तो नहीं बढ़ रहा है, पानी के रिसोर्सेज तो नहीं बढ़ रहे हैं, सो हमें उसको वाइसली यूज़ करना ज़रूरी पड़ता है। जैसे कि हम पानी को एकदम सही तरीके से यूज़ करना सीख जाएं, अगर हम जितना कम पानी हो सके उतना कम पानी यूज़ करें और जितना ज़्यादा हो सके हम पानी को बचाएं, ठीक है। सो यही हमें इस चैप्टर के अंदर पढ़ना है कि पानी हमारे लिए ज़रूरी क्यों है, वाई वाटर इज़ प्रीशियस, ठीक है। सो अभी हम पहले जानेंगे इस चैप्टर में हमें वाटर के बारे में पढ़ना क्या है। तो देखिए, हमें पढ़ना है पहले स्टेट्स ऑफ वाटर, यानी कि पानी किस किस फॉर्म में हमें मिलता है। जैसे अगर हम बात करें तो आइस के फॉर्म में पानी, या लिक्विड के फॉर्म में, या वाटर वेपर के फॉर्म में ये हमें पानी हमें मिलता है। दूसरी बात, सोर्सेस ऑफ वाटर, तो हमें पानी कहाँ कहाँ से मिलता है। जैसे अगर हम बात करें नदी से हो गया, ओशन से हो गया, ग्राउंड वाटर से हो गया, आपके, आपके अगर हम बात करें तो आपके ग्लेशियर से हो गया, पॉन्ड से हो गया, लेक से हो गया, ये सारे सोर्सेस ऑफ वाटर आपके कहलाएंगे, ठीक है। फिर रेनफॉल इन इंडिया, तो बारिश इंडिया में कैसी होती है, किस जगह पर ज़्यादा बारिश होती है, किस जगह पर कम बारिश होती है, ये हमें जानना है। इसके बाद हमें जानना है वाटर मैनेजमेंट के बारे में कि वाटर का मैनेजमेंट किस तरीके से किया जाए। और सबसे आखिरी और सबसे इम्पोर्टेंट टॉपिक कि स्कैरसिटी ऑफ अंडरग्राउंड वाटर। तो हम देखते हैं कि आसपास पानी की बहुत ज़्यादा कमी है, सो वो कैसे फुलफिल हो पाए और किस तरीके से हम आगे बढ़ें इस पानी की कमी को दूरी करने के लिए।
हमें ये चैप्टर उस बारे में सिखाएगा, ठीक है। सो देखिए हमारे आगे, so we know that water is precious resource, हमको पता है। Make some posters, drawing and pamphlets etcetera to show that water is precious for us. A few such posters are shown in the picture below. You can also collect clipping from newspapers and magazines or the news items, articles and picture related to water shortage. तो देखिए हम यहाँ देखेंगे, पहली बात पहले एक फ़ोटो देखते हैं कि वाटर की दिक्कत कहाँ आती है। तो हम लोगों ने देखा है कि गर्मियाँ जैसी ही आती हैं तो गर्मियों में हम देखते हैं कि जो आपके तालाब हैं, नदियाँ हैं, वो सूख जाती हैं। और आपके अगर हम बात करें तो आपके जो कुएँ हैं, कुओं में भी पानी की कमी हो जाती है। तो ऐसी कंडीशन में हम देखते हैं कि लोगों को, या हम बात करें महिलाएँ, दूर दूर जाकर अपने घर से तीन से चार किलोमीटर दूर जाकर गाँवों में हम देखते हैं कि वो महिलाएँ पानी लेने जाती है कुओं से, जहाँ पर पानी है, ठीक है। तो ये कंडीशन बहुत जल्दी बहुत ज़्यादा विकराल रूप ले रही है। जैसे अगर मैं आपको बताऊं कि साउथ अफ्रीका में एक शहर है, केप टाउन नाम का शहर है, वहाँ पर भी बाहर पानी पीने का लिए कुछ, कुछ टाइम पहले ख़त्म हो गया था। अगर हम बात करें बेंगलुरु, चेन्नई, मुंबई, यहाँ पर भी पानी की, पीने के पानी की बहुत ज़्यादा शॉर्टेज हमें देखने को मिलती है। हाँ, बाकी वहाँ पर समुद्र है, पर समुद्र का पानी हम पी नहीं सकते। क्यों? क्योंकि वो खारा है, ठीक है। सो यहाँ पर आप फ़ोटो देख रहे हैं आपके, तो ये ऑपरेशन है आपका, शॉर्टेज है। ये देखिए कुछ महिलाएं यहाँ पर पानी भर रही थी दिख रही हैं। यहाँ पर देखिए पानी की कमी होती दिख रही है। यहाँ पर पोस्टर दिखा है आपको सेव वाटर सेव लाइफ के बारे में। तो हमें ये बहुत ज़रूरी है ये जानना कि save water save life actual में है क्यों। इसके अलावा हम देखते हैं कि वाटर इज़ माय फ्रेंड है ना, और सेव वाटर, ये सारे पोस्टर्स अगर आप देखेंगे अपने आसपास तो आप इस तरीके के पोस्टर बहुत ज़्यादा दिखेंगे। गवर्नमेंट भी इसके ऊपर बहुत ज़्यादा काम आजकल करने लग गई है कि वाटर हमारे लिए ज़रूरी है। सो, ऊपर की ये पिक्चर है जब हमने देखी तो हमको ये समझ में आया कि वाटर हमारे लिए क्या ज़रूरत है। तो देखिए अगर हम बात करें तो वाटर क्या क्या काम आता है आपके। वाटर आपके प्लांट्स के काम आ जाता है, आपके काम आता है, आपके एनिमल्स के काम आता है, और भी बहुत सारी चीज़ों में वाटर आपके यूज़फुल है, ठीक है। सो इस इम्पोर्टेंस ऑफ वाटर को दिखाने के लिए दुनिया वर्ल्ड वाटर डे मनाती है। कब? 22 मार्च को, every year throughout the world. तो देखिए क्या होता है कि एक दिन हम सेलिब्रेट करते हैं एज अ वाटर डे, तो वो कौन सा दिन होगा आपका? ट्वेंटी सेकेंड मार्च को हम लोग क्या करते हैं, वर्ल्ड वाटर डे को हम सेलिब्रेट करते हैं, ठीक है। सो हमें अगर वाटर के बारे में जानना है तो वाटर के बारे में जानने से पहले हमें स्टेट्स ऑफ वाटर के बारे में जानना होगा। स्टेट्स ऑफ मतलब कि वाटर हमें किस किस फॉर्म में मिलता है। In nature water is found in three states, solid, liquid and gaseous. The sources of three different states are follows. तो देखिए पहली बात आपका देखिए, यहाँ एक फ़ोटो हम थोड़ा सा देखने लायक है। आप यहाँ देखते हैं कि देखिए यहाँ पर पानी की कितनी कमी है, तो ये लोग पानी भरते हुए हमें दिख रहे हैं बच्चे बर्तनों में। और इंडिया में भी आप इसको बहुत आसानी से अपने आसपास देख सकते हैं, ठीक है, कहीं ज़्यादा दूर जाने की ज़रूरत नहीं है आप लोगों को। So water is solid state, तो वाटर कौन कौन सॉलिड स्टेट में कहाँ मिलता है? तो ग्लेशियर्स और आइस कैप। अब आप पूछेंगे सर ये ग्लेशियर क्या होता है? तो अगर मैं आपको बोलूँ ग्लेशियर मतलब जो आपकी नदियाँ हैं, ये नदियाँ एक्चुअल में बनती कैसे हैं? तो जैसे अगर आप बात करें गंगा नदी, तो गंगा नदी ऐसे बनती है कि ग्लेशियर यानी कि बहुत सारा बर्फ़ एक जगह पर जमा हुआ है। तो ग्लेशियर मोस्टली ऊंचाई वाले इलाकों में रहते हैं और ठंडे इलाकों में ग्लेशियर्स रहते हैं। जैसे हमारा हिमालय, तो हिमालय के अंदर बहुत सारे आपको ग्लेशियर्स मिलेंगे और वो ग्लेशियर्स हमारे क्या काम आते हैं? तो ग्लेशियर्स के अंदर बर्फ़ जमी हुई है और वो बर्फ़ पिघलती है और पिघलते पिघलते वो नदियों का रूप ले लेती है। तो सॉलिड स्टेट में कहाँ मिलेगा आपको? ग्लेशियर में। और ग्लेशियर क्या याद रखना है आपको, ग्लेशियर मतलब बहुत सारे बर्फ़ एक जगह पर जमी हुई है, ठीक है। और आइस कैप्स यानी कि सेम आपके आइस के फॉर्म में आपका जम जाता है। इसके अलावा हम बात करें लिक्विड स्टेट में, तो देखिए आपके ओशन, आपके सागर, नदियाँ, lakes, underground water and surface water, surface run off. तो देखिए आपके समुद्र में आपको पानी मिल जाएगा लिक्विड स्टेट में, नदियों में मिलेगा, तालाबों में मिलेगा, आपके कुओं के अंदर मिलेगा। और आप देखते हैं कि कुछ रन ऑफ वाटर, जैसे बारिश गिरती है तो एक मान लीजिए एक छोटी सी एक धारा बहने लग जाती है, किसी जगह पर बारिश गिरती है छोटी सी धारा बहने लग जाती है, तो वो भी रन ऑफ वाटर के इसमें आता है। गैशियस स्टेट में हमें वाटर वेपर के फॉर्म में हमको मिलता है, ठीक है। तो देखिए हमारे आगे बहुत अच्छा एक फ़ोटो है। तो देखिए यहाँ पर वाटर सॉलिड फॉर्म में कहाँ पर है, यहाँ पर है, ऊपर पहाड़ियों के ऊपर देखिए सॉलिड फॉर्म में आपका वाटर है, ठीक है। ये पिघल के कहाँ आया, तो ये पिघल के आपके लेक बन गया या बन गया आपका ओशन। तो ओशन या लेक में किस फॉर्म में मिलेगा वाटर आपको? लिक्विड फॉर्म में मिलेगा। और जब बहुत ज़्यादा गर्मी पड़ेगी तो ये क्या होगा, वाटर उड़ने लग जाएगा, मतलब वाटर वेपर बन जाएगा। और जैसे ही वाटर वेपर बनेगा तो आप ये देख रहे हैं वाटर किस फॉर्म में मिल रहा है आपको, गैसियस फॉर्म में मिल रहा है, ठीक है। अच्छे से समझ में आया आप लोगों को? आई होप आपको अच्छे से समझ में आया होगा ये चीज़। तो ये फ़ोटो तक ही आज हम इसको रोकते हैं, अगली चीज़ें हम नेक्स्ट लेक्चर में पढ़ेंगे। तब तक के लिए आप पढ़ते रहिए। और हाँ, इंपॉर्टेंट यही है आप लोगों के लिए कि समझना कि वाटर हमारे लिए इम्पोर्टेंट क्यों है, और तीनों स्टेट आपको एक बार अच्छे से याद कर लेनी है कि किस किस स्टेट में आपको वाटर मिलता है। तब तक के लिए आप पढ़ते रहिए। Thank you so much, God bless you all.